कि अगे अगे हैं अगे आप स्वागत है हमारे यूटूब चैनल पिके क्यान मस्ति में हम लोगों ने क्लास 20 में जो प्रतिलों त्रिकोड मिति यह फलन है उसका जो दूसरा प्रशनावली है उसमें 6 तक शवाल जो हैं हल कर लिए हैं इसके बाद आगे जो शवाल करना है है यह उसे हल करते हैं समझते हैं वीडियो को सुरू करने से पहले मेरा लिक्वेस्ट है आपसे कि आप जब भी वीडियो देखिए न उसे एक क्रम में मतलब यह है कि मैंने जो कश्वी प्रतिलों त्रिकोड में दिया फलन में जितने भी दियो मना रखा है उसे क्रम से पहला देख लीजिए फिर दूसरा फिर तीसरा इसी तर शेवीडियो देखिए अगर वीडियो छोड़ के आगे की वीडियो देखते हैं तो हो शकता है आपको शवाल जो है बहतर समझ में नव है तो शाही से समझ मैं इसके लिए आप लगात से हैं तो इसको हम लोगों को टैन की रूप में कुछ बनाना है क्या कुछ बनाना है समझी तो टैन इन वर्श और ध्यान से समझीएगा रूट में वन माइनस और कॉस टू ठीटा का अर्धव का शोत्र जो पढ़े हैं हम लोग जिस्ते की यहां एक कटकर सुन्य बन जाए तो लिख लेंगे क्या कॉस एक्स के जगा वन माइनस टू साइन स्क्वैर एक्स अपान टू बन गया ऐसे कि सके जगा लिखे कोस एक्स के जगाई चीज लिख दिए और पॉर्ण में वन प्लास और यहां कॉस प्रच्छ का कौन सा सुत्र लिख लिएंगे तो बराबर आप कॉस ए बराबर एक सुत्र पड़े होंगे कि को स्क्वेर एबाइटू माइनस वन मिलकुल उसी तरह से आप को से लिखेंगे तो को सिस्क्वेर एक सो आपकॉर्ड टू माइनस वन तो हल किया जा बनेगा इसको हल किया जा सो बनेगा ऐसे टैन इनवर्स नहां दीजिएगा रूट में वन माइनस का गुड़ा जब कराएंगे तो चीन बदल जाएगा माइनस वन अब प्लस टू साइन इस स्क्वेर एक सो अपन टू अपन वन और प्लस कॉस इस स्क्वेर यहां ध्यान दीज चाहिए टू को सिच्वेर 1ब two 2 को सी स्क्वेर एकस ऑपन टू माईनस द्याम दीजिए कौ को हम के प्लस वन- माईनस बनेपर 10 inverse root में ध्यान दीजिए गा 2 sin square x upon 2 बचा है 2 sin square x upon 2 upon में 2 cos square x upon 2 2 cos square x upon 2 ध्यान दीजिए 2 से 2 एक बार में कट जाएगा और ध्यान से समझिएगा sin square x upon 2 upon cos square x upon 2 क्या बनेगा sin upon cos क्या होता है 10 यहां बनेगा root में 10 square x upon 2 ध्यान दीजिएगा तो root में 10 square x upon 2 है 10 inverse और यहां बाहर क्या मिलेगा tan x upon 2 तो tan inverse tan x equals 2 आप सूत्र पढ़े है tan inverse tan x equals 2 x होता है बिल्कुल इसी तरह से यहां tan inverse tan x upon 2 इसके जोगे क्या मिलेगा x upon 2 यहीं क्या हो गया यह जो सवाल में दिया गया था tan inverse root में 1 minus cos x upon 1 plus cos x इसका शुक्षतम सरलतम रूप प्राप्स कर लिए हम दो इसका देखिए आठ नमबर शवाल दिया गया है tan inverse cos x minus sin x upon cos x plus sin x और कहा गया है कि इसको सरलतम रूप में प्राप्स करेंगे क्या करेंगे यह जो इतना चीज दिया है cos x minus sin x upon cos x plus sin x उन्हों कोई उपाय लगाएंगे और इसको हल करके tan की रूप में कुछला देंगे कैसे आएगा समझे आध्या देजिए tan inverse अबर कोश x minus sin x जो है न इसमें भाग कर लेंगे उन्हों किसे से cos x से अब और हर में जो है cos x plus sin x इसमें भी भाग करेंगे उन्हों किसे से cos x से और इससे कोई अंतर होगा तो अंस और हर दोनों में भाग किया है cos x से cos x कट जाएगा फिर यहीं मिल जाएगा आगे हल किया कोई अंतर नहीं पड़ेगा दोनों में भाग किया आगे बनाया जा टैन इनवर्स जान दीजिएगा इस cos x को इन दोनों के अलग अलग बटा में करेंगे तो cos x के बटा में जब करेंगे तो cos x upon cos x 1 minus sin x upon cos x क्या मिलेगा 10 x upon इसी तर से इसको इन दोनों के अलग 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 बटा में करेंगे तो cos x बटा cos x 1 plus sin x upon cos x 10 x मिल जाएगा आगे इसको हल किया जा, ध्यान देजिएगा, 10 inverse, और यहां बताईए, कि एक जो है, वो 10 में कितने अंज का मान है, 10 45 अंज का मान है, 10 45 अंज, लिख सकते हैं, एक के जग, minus 10x upon, बताई में क्या बनेगा, 1 प्लस, और ध्यान से समझीएगा, जो 10x है, इसको देखिए तो क्या मैं ऐसे लिख सकता हूँ, 10 45 अंज, गुड़े 10x, क्योंकि 10 45 का मान एक और एक गुड़े 10x करेंगे, क्या मिलेगा, फिर 10x ही मिल जायागा, तो 10x के जगए ऐसा निख लिए, ऐसा क्यों लिख सकते हैं, तो देखिए यदि 45 को एक करें हम लोग, x को b, तब क्या बन जा गए हैं, 10a-10b upon 1 plus 10a into 10b, तो सुत्र होता है, किसे का, 10a-b का, तो हल की आज़र, 10 inverse, और इसके जगए क्या लिख लेंगे, 10 a-b, तो a के जगए क्या, 45 अंज, माइनस, b के जगए क्या, x, अने कैसे, अब 10 inverse, 10x के रिक्वेस्टों क्या होता है, x, x, तो यहाँ 10 inverse 10, और x के जगए 45 अंज, तो क्या मिलेगा, 45 अंज, 45 अंज, 45 अंज, 45 अंज, जो है, इसको पाई बाए 4 भी तो कर सकते हैं, रेडियल में जब बद रहेंगे, कैसे रेडियल में बदलते हैं, तो जो 45 अंज हैं, 45 अंज, इसमें गुड़ा करा लेंगे, पाई बटा एकस हो, असी अंज से, तो गुड़ा कराएंगे, तो एक इतने बार में कड़ जाएगा, चार बार में यही मिल जाएगा, पाई बाई फोर, पैता जितन से देखा लिख लिए, पाई बाई फोर, माइनस, एकस, यही हो गया, क्या, जो दिया गया था, शवाल में, इसका, सरलतम, रूप, आठ नंबर सवाल है, इसको, पूरा कर लिया, आगे जाल करते है, नौ हम लोगो, यहाँ, एकस के जगह, उपाए ऐसा बनाना है, एकस के जगह, कुछ ऐसा त्रिकोड मेतिया, उपात रखना है, कि इसको, हल करें हम लोग, एकस अपन रूट में, इसकार माइनस, एसकार, हम लोगो, क्या मिल जाए, टैन के रूप में, यहाँ, कुछ मिल जाए, एकस इसकार नहीं होता, वन होता, तो मैं केवल साइन थीटा रखता, यहाँ, एसको देखते हुए, अब लोग, एकस इसकार तू एसकार रखने पर, यहाँ पर थोड़ा सा जगह छोड़ दीजिए, इसकी जगुरत पढ़ेगी, यहाँ, कुछ हल करके मान निकालना है, यह एकस के जगह, एसाइन थीटा उपon रूट में, एसकुरा और यहाँ, एकस इसकोर है, तो एकस का जब उखर करेंगे, तो क्या बढ़ेगा, एसकुरा शाइन थीटा, थीटा, अगे हल करते हैं, तो तैन इन आवर्स, एसाइन थीटा, और यहाँ ध्या दिजिए का root में यह देखिए तो इन दोनों से a square common हो जाएगा ना तो बनेगा यहाँ 1-sin square theta आगे हन्की आज़र तो 10 inverse a sin theta और यहाँ ध्याँ दिजिएगा root में a square है तो बाहर क्या मिल जागा यह जाएगा इन्टू यह रूट में दिजिएगा 1-sin square theta सुत्र क्या है 1-sin square theta तो 1-sin square theta is equal to cos square theta त्यानी खरेंगे क्या root में cos square theta आगे इसल करते हैं 10 inverse यह से एज़र है एक बार में कड़ जाएगा तो sin theta और रूट में cos square theta है तो बाहर क्या मिलेगा root से बाहर cos theta तो tan inverse sin theta upon cos theta क्या होता है देखिए तो tan theta tan inverse tan theta tan inverse tan x तो इसी तरह से tan inverse tan theta के जगर क्या मिलेगा theta अब यहां हम लोगों ने अब बने से theta के रूप में प्रतिस्ता बेत किया है तो यहां से theta का याद करेंगे बाहर हम लोगों कि क्या बनेगा theta equals 2 तो sin theta equals 2 आप बनाईए पहले sin theta equals 2 तो a का इधर बुड़ा है इधर भाग हो जाएगा तो x upon a बनेगा that's imply इसी को अगर आगे हम लोगों करेंगा इधर sin है इसी के साथ जब लिखेंगे तो theta equals 2 बन जाएगा sin inverse x upon a यही हम लोग फिर theta के जगर लिखेंगे theta के जगर क्या? sin inverse x upon a तो लिख लिखेंगे theta equals 2 theta के जगर लिखेंगे sin inverse x upon a sin inverse x upon a सरवत्त व्रूप हो गया इसका तो यही जीच कहा गया था आगे हल करते हैं 10 नंबर शबाद देखिए 10 नंबर शबाद दिया गया है tan inverse 3 a square x minus x cube upon aq minus 3 a x square और इसका सरवत्तम रूप क्याप करना है इसे में x के जगर कुछ प्रतिस्थापीत करेंगे क्या रखेंगे? x equals to a tan theta रखने पर रखते हैं और ध्यां दीजी यहां थोड़ा से जगर छोड़ दीजी क्योंकि आगे ज़रूरत होगी हम लोग को theta गावान निकालना होगा तो tan inverse 3 a x के जगर क्या? a into tan theta minus x cube तो इसका जब हम लोग दोनों पक्षों का घं करेंगे x cube बराबर क्या मिलेगा? a cube tan cube theta upon a cube minus 3a और ध्यां दीजी x square x square बराबर a square 10 square theta तो x square के जगर a square 10 square theta तो आगे मिलेगा आप लोग को 10 inverse नहीं दीजीएगा a square into a a cube बनेगा और इसमें भी a cube दोनों से a cube क्या हो जायागा? common हो जायागा तो क्या बनेगा? 3 10 theta minus 10 cube theta upon इन दोनों से देखिए तो यहाँ a cube है यहाँ a into a square a cube बनेगा अभी तो इन दोनों से a cube common कर लीजीए क्या बनेगा? 1 minus 3 10 square ठेटा बनेगा इसे? आगे हल किया जा तो नहीं दीजीएगा 10 inverse 10 inverse और यह देखिए a cube से a cube जो है एक बार में कड जायागा तो बचेगा क्या? 3 10 theta minus 10 cube theta upon 1 minus 3 10 square theta और ध्यान से समझीए यह जिजी theta को हम लोग मन में a कह लें तो क्या बना है? 3 10 a minus 10 cube a upon 1 minus 3 a तो हम लिखते है 10 inverse 10 3 a लेकिन a के जबर क्या है? theta तो 10 3 3 theta अब अब शूत्र पढ़े है कि 10 inverse 10 x equals to 100 होता है 10 inverse 10 3 theta अब यहाद theta के जगा प्रतिस्थापित करेंगे जब theta हम लोगोने अपने से x बड़ाबर है तो यहाँ से theta equals to क्या बनेगा? तो पहने देखिए तो 10 theta यहाँ से theta equals to क्या बनेगा? 10 theta equals to यहाँ से theta equals to क्या बनेगा? बनाईए तो theta equals to 10 जब इसके साथ आएगा तो inverse लग जाएक 10 inverse एक साथ आपवाल ए तो theta के जगए 10 inverse एक साथ आपवाल ए तो 3 into a theta के जगए 10 inverse एक साथ आपवाल ए यहीं क्या हो गया? इसका सरल्तम रूप तो इस तरह से 10 नबर सवाल हल हुआ आगे हल करते हैं एक ज्यादा नमबर सवाल से दिया गया है 10 inverse 2 cos 2 sin inverse 1 upon 2 और कहा गया कि इस कमान ज्याद के जिए जब यह ऐसा सवाल दे देना तो सबसे पहले अंदर से हल करना सुरू करते हैं मतलब बिलकुल यहां अंदर यहां से नहीं 10 inverse 2 cos 2 और ध्याद से समझीएगा sin inverse 1 upon 2 है न तो sin inverse पो लिखिए आज यह बताईए कि sin में कितने अंस का माने एक बटा 2 होता है तो sin 30 अंस का मान होता है एक बटा 2 तो sin 30 अंस तो sin और 30 अंस के देखा 5 by 6 लिख सकते हैं प्रेडियन में लिखे तो तो बन गया से अब ध्याद दीजिए अब ध्याद दीजिए 10 inverse 2 cos 2 2 और यहां ध्याद दीजिएगा साइड दीजिए साइड दीजिए एक्स होता है साइड दीजिए साइड दीजिए पाई भाई 6 2 इंटू पाई भाई 6 आगे हल करते हैं 10 inverse 2 cos और ध्याद से समझिएगा यह दो शेक कटेगा न 6 कितने बार में तो पाई भाई 3 यह cos के cos में ठीटा की जगा आगया अब आगे हल करते हैं 10 inverse 10 inverse 10 inverse 2 और ध्याद से समझिए cos 5 by 3 5 by 3 को अगर अंस में बदले हम लोग तो क्या साथ हंस cos साथ हंस इस का मान कितना होता है cos साथ हंस का मान होता है एक बट्टा दो यह लिख लिए cos 5 by 3 के जाए क्या एक बट्टा दो हलकी जी दो शेदो कड़ जागे कितने बार में एक बार में एक बुड़ एक एक मिलेगा 10 inverse 1 अब 10 inverse 10 इसका मान जो है होता है 10 45 अगर रेडियर बद रहेंगे तो मिल जाएगा 5 by 4 हलकी जी 10 inverse 10 x इस तो 10 inverse 10 5 by 4 5 by 4 यही हो गया इसका मान तो हम लोगों ने इसका मान क्याप कर लिया आगे देखिए 12 नमबर स्वाल में दिया गया है 10 inverse A और इसका मान जियत करना है अंदर से हल करना सुरू करेंगे अल की दिये तो कॉट ध्याम से समझीएगा बाहर कॉट है ना अंदर कॉट इन्वर्स चैसा कुछ बनाएगे तो यह तो कॉट इन्वर्स में है किसे लिखा मैंने आपको सूत्र बता रखा चुकी 10 inverse X equals to सूत्र होता है कॉट इन्वर्स कुकी 10 inverse X equals to सूत्र होता है कॉट इन्वर्स 1 और एक तो बिल्कुल इसी तरशे 10 इन्वर्स एक हम लोग लिए कॉट इन्वर्स 1 और एक तोड़ लेंगे इसको मन में कहलेंगे X और इसको Y कॉट इन्वर्स X plus कॉट इन्वर्स Y सूत्र होता है कॉट इन्वर्स Y into X तो A into 1 upon A minus 1 upon Y minus X Y के जगह A है minus X के जगह 1 upon A हल करते हैं तो कॉट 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 इन्वर्स और यहाँ सबजिएगा A से A जो है एक बार में कट जाएगा 1 minus 1 सुन्ने मिलेगा सुन्ने के बटा में कुछ भी रहे मान गया बन जाएगा सुन्ने न तो कॉट इन्वर्स यहाँ मिल जाएगा सुन्ने कॉट कॉट इन्वर्स जीरो है तो जैसे कॉट इन्वर्स एक्स हो तो क्या मिलता है एक्स बिल्कुल इसी तरह से कॉट सुन्ने तो इसके जाएगा सुन्ने कैसे लिखे चुकी कॉट कॉट इन्वर्स इस्वकल क्या होता है एक्स सुन्ने सुन्ने क्या सुन्ने प्रक्ष्व होगा यहीं क्या होगा मान होगा परदियेगा ज़ंदी आप सवाल जुड़ है आपके पेपर में आजाता है तो उसा नंबर का आता है तो गदेता है ऐसे बना लेजिए एक नंबर का देटा है को नंबर का आगर आगर आता है तो उसमें कुछ इस्से पदें ने होगे इस तरह से कर लीजेगा आगे देखिए जो छोटा वाला रूप है उसको मैं समझा दे रहा हूं बारना पर जो सवाल है इसको ऐसे भी हल कर सकते हैं हम लोग फॉर्मूला जानते हैं इसको फॉर्मूला हुता है आइबहुव हैं तो एक गया इसजासे बंदाता है तो का की Nagu सिखक्राइब कर तो 502 किट्रां होता है सुन्य होता है ना यह थो 542 करेंख को आगे हर करिके एकना इस प्रेंग सब्सक्राइब कर सब्सक्राइब इस रखेंगे एक इन अलफा एक बराबर टैनल फा था य बराबर प्रें पीटा रखने पर तो क्या बनेगा एं 1 upon 2 पुर ध्याम दिएगा sin in a verse 2 into a x के जगर 10 alpha upon 1 plus x इस इस पहर है 10 square alpha बनेगा इसका वर्ग करेंगे x का x का बनेगा 10 square alpha plus cos in a verse 1 minus y सुकर तो y के जगर 10 बिटा रख रहा है नगर तो y सुकर तो इसका वर्ग करेंगे y का तो क्या मिलेगा 10 square बिटा 1 minus 10 square बिटा upon 1 plus y square तो फिर 1 plus 10 square बिटा बनेगा यहाँ आगे हल्की आजा तो 10 1 upon 2 sin in a verse अगर alpha को हम लोग theta कह लें 2 tan theta upon 1 plus 10 square theta किसका सुत्र है sin 2 theta का तो यहाँ लिख लेंगे sin 2 theta के जगा लिख लेंगे क्या alpha क्योंकि इसमें alpha है sin 2 alpha plus cos in a verse और यहाँ ध्याँ दीजिएगा अगर बिटा को हम लोग मन में a कह लें तो 1 minus 10 square upon 1 plus 10 square किसका सुत्र है cos 2 a का तो यहाँ लिख लेंगे cos 2 2 लेकिन a के जाएगा चुकि इसमें beta है इसजिए क्या रिख लेंगे beta आगे हल की आज़र तो 10 1 upon 2 sin inverse sin x is equal to x होता है बिल्कुर इसी तरह से sin 2 alpha के जबें क्या मिलेगा 2 alpha plus cos inverse cos x is equal to सुत्र क्या होता है x cos x is equal to x तो इसी तरह से cos inverse cos 2 beta के जबें क्या मिलेगा 2 beta आगे हल की आज़र तो मैं क्या करगा हूँ इसको मिटा ले रहा है तो इससे इससे जो है इन दोनों से 2 common हो जाएगा तो 10 1 upon 2 और 2 common कर लेंगे तो क्या बनेगा alpha plus beta alpha plus beta बन जाएगा अब तू से 2 जो है इक बार में कड़ जाएगा तो 10 alpha plus beta तो हम लोगों ने चुकि हम लोगों ने x बराबर क्या रख़ा है इसमें 10 alpha और y equals to 10 beta तो जाएगा यहां से बनाईए तो कि alpha equals to क्या बनेगा 10 inverse x alpha equals to 10 इसके साथ सिखेंगे तो inverse लग जाएगा इसी तरह से यहां beta equals to क्या बनेगा 10 inverse y तो रखते हैं इसमें 10 alpha के जगर 10 inverse x plus beta के जगर 10 inverse y अब इसको तोड़ेंगे इस सुत्र से 10 inverse x plus tan inverse y के सुत्र से 10 inverse x plus tan inverse y का सुत्र का होता है 10 inverse x plus y upon 1 minus x into y अब चुकि 10 tan inverse x बराबर का होता है इस बिल्कुल इसी तरह से 10 tan inverse x plus y upon 1 minus x y क्या मिलेगा इसके जगर एक्स प्लश वाई अपॉन वन माइनश देखिये यदि यह शवाल जो है टीन नंबर का पूच लेए फिर चार नंबर का अभी मैंने तो तेरह नंबर शवाल बता है इसको ऐसे हल करेंगी यदि यह कम नंबर कर सवाल फूचता है जैसे दो नंबर का सवाल पूच लेता है सब्सक्राइब करेंगे लोग ऐसे बना लेंगे टैन वन आपन टू और यहां सिधर रख लेंगे फॉर्मूला यह किसका सुत्र है सब्सक्राइब करेंगे अब इन दोनों से तू कमन हो जायागा तो टैन वन आपन टू इंटू और अंदर क्या बनेगा टैन इंवर्स एक्स प्लस टैन इरुबर्स वाई इसके बाद डू श्यू और में कोड़ जायेगा तो है टैन इन इन वर्स एक प्लस टैन इन वर्स वाइव और इसे बाद फिर या दिसफियुचा रूकर यहां रहा लेंगे यहां से प्रोमाइग च्वर्स यह लिए पास फ्रीक प्लस दिख लेगें और यह जो 10 inverse x plus 10 inverse y बना है, इसके जगर लिखलेंगे, क्या सुत्र होता है, 10 inverse x plus y upon 1 minus x into y, 10, 10 inverse x, इसका सुत्र x होता है, तो मैं पुरिशी तरह से यहां, 10, 10 inverse x plus y upon 1 minus xy, क्या मिल जाएगा, इसके जगर, x plus y upon 1 minus x into y, तो ऐसे भी हल कर लेंगे, तो कब, जब कम नंबर का पु यही सवाल अधिक नंबर का जाए, जैसे 3 नंबर या फिर, 4 नंबर का सवाल लेता है, पेपर में, तब इससे पहले मैंने जो बता है, इस तरह से हल कर लेंगे, तो दोस्तों, इसी के साथ इस वीडियो में, जो प्रस्णावरी 2.2 है, इसमें 13 तक हम लोगो ने शवाल हल कर है, तो इसे अपने दोस्तों भी साथ, सेर कीजिए, और हमारे चैनल, पीकिंग अनमस्ती को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ, बेल नोटिफिकेस्ट कर लीजिएगा, ताकि जब भी मैं नई वीडियो अप्लोड करूँ, आपको उसकी जनकारी राप्त हो जाए, और आ झाल से और हमारे की जनकारी राप्त हिस्टारी है जनिता नई भी साथ, के तो से थ़ कि जब भी मैं जनकारी रही साथ, जो हWell।